हलो फ्रेंट्स और हम देख रहे हैं यूपी असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूट्मेंट 2020 का जो एकजाम हुआ था मार्च में अलग-अलग डेट्स पे अलग-अलग सब्जेक्ट का हुआ था और पोलिटिकल साइंस अधात सिविक्स का जो पेपर है वो 15 मार्च 2022 को हुआ उसकी ऑफीशल एंसर की आ चुकी है तो हम ऑफीशल एंसर की से मैच करती हुए एंसर देखेंगे और जो हमारी बुगलेट सीरीज है वो D है तो फ्रेंट सुरू करते हैं चुकी हम जीएस के जो 30 क्वेशन हैं देख चुके हैं तो इसलिए हम यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस की क्वेशन देखेंगे जो 90 क्वेशन है 31 से लेके 120 तक का जो क्वेशन है वो देखेंगे 31 क्वेशन जो कह रहाए कि जेम्स डी मूने के अनुसार संगठन का पहला सिध्धान क्या है तो इसमें जो सही एंसर है D है समन्वें फिर हमारा अगला क्योशन है फ्रेडरिक रिक्स की साला माडल में कलेक्स रक्की से कहते हैं तो इसमें 32 का जो सही एंसर है वो है C वे हित समूह जो अर्ध हैं किन्तु आधोनिक तक्निकी के ग्याता है क्योश्चन नंबर 33 पर आते हैं क्योश्चन नंबर 33 जो है यह कह रहा है कि लूशन पाई की राजनितिक विकास की आउधारणा की तीन प्रमुख विशिस्ताएं जो है वो क्या है तो सही एंसर हो जाएगा इस समानता चमता औ अगला जो क्यूश्चन है 34 नंबर राज्य का कार्य सतजीवन के मार्ग में आने वाली बाधाओं के विरुध बाधा खड़ी करना है क्या तात पर यह क्या है तो आयोग ने इसमें सही एंसर यह को माना है राज्य के कार्य सकारात्मक हैं क्यूश्चन नंबर 35 देखें किसन क्यूश्चन को मिलाते जाएंगे मैं पूरा नहीं पढ़ रही हूं यहाँ पे क्यूश्चन नमर जो 37 है यह करहा है कि मार्क्स के अनुसार सर्वहारा की तना सही तो इसमें सही एंसर है भी प्रतिक्रियावादियों और पूजी पतियों को खत्म कर देगी जो 38 नमर क्यूश्चन है कह रहे है अमेरिका में विदेशी सरकारों को मानेता देने की सकती जो है किसमें नहींत होती है तो इसमें सही एंसर हो जागा सी राष्ट्रपती में अगला जो कह रहा है कि इसको जो है आपको एक पुस्तकों के प्रकासन के कालकरम के अनुसार जो है ब्यवस्थित करना है तो 39 में जो सही एंसर है सी आप एंसर मिला लेंगे अगला जो क्यूश्चन है कह रहा है कि दबाव समुख के द्वारा कौन सा तरीका नहीं अपनाया जाता है तो सही एंसर है डी चुनाव लड़ना क्यूश्चन नुबर 41 है एक स्वपन दर्शी समाज का अर्थ जो है क्या होता है तो 41 का जो सही एंसर है वो है सी जिसके विवहार जो है आप यहारिक हो अगला जो क्यूश्चन है 42 नंबर कहरा अपनी उपर अपनी देह और दिमाग पर जो है संप्रभू होता है यह किसका कथन है तो 42 का सही एंसर हो जागा सी जेस मिल कर यह कथन है 43 नंबर क्यूश्चन के रैजान लागतिन प्रकार के प्राकृति कधिकारों की चर्चा करता ह इन में से कौन सा उसके वरगी करण में नहीं आता है तो सही एंसर हो जागा सी समानता का धिकार 44 नंबर क्यूश्चन है निमनलिखित में से किसने कहा कि जितना मैं जानता हूं वह यह है कि मैं माक्सवादी नहीं हूं तो इसमें सही एंसर हो जागा एक काल माक्स का कथन है अगला जो हमारा क्योशन है क्या रहा है कि निम्नलिखित में सिकिस विचारक के अनुसार स्वरकंतरता वस्वानता एक दूसरे के विरोधी हैं तो इसमें जो सही एंसर है हो जागत सी एफे हैक जो है तो इसको पढ़ के निम्नलिखित नीचे दिये गए दूवक्त अभी गथन और दूसरा कारळ कहा गया है तो 47 नमबर जो question में सही answer है वो आयोग ने उसको माना है A को A जो है sorry A सही answer है दोनों ही कथन सत्य है और A की सही व्याख्या है Question number 48 कह रहा है कि किसके तहत भारत में पहली बार प्रिथक निर्वाचन को माननेता मिली तो इसमें प्रिथक निर्वाचन की बात की जा रही है और सही answer इसमें आयोग ने माना है A को भारतिय सासन अधिनियम 1861 अगला जो question है इसको सुमेलित करने को कह रहा है 49 नमबर question और इसमें जो सही answer है वो आपका C ही सही है आप देख लेंगे मिला लेंगे अपने ही साब से अगला जो question नहीं कह रहा है निमनलिखित में से किसने the 20 year crisis पुस्तक लिखी है तो सही answer हो जागा C इसकार नहीं ये पुस्तक लिखी है 51 नमबर question है निमनलिखित में से कौन एक नौव यथार्थ वादी विचारक है तो सही answer हो जागा D केनेथ वाल्टेज अगला जो question है 52 इसमें कह रहा है कि इस थगन प्रस्ताव का उदेशी क्या है तो सही answer हो जागा D और विलम बनिय लोक महत्व की मामले की तरफ सदन का ध्यान आकरिष्ट करना और 53 नमबर question है तीलग को भारतिया सांति का पिता किस ने कहा है तो वेलेंटाइन सी रोल जो है सही answer है 54 नमबर जो question है इसमें कह रहा है कि भारतिय सम्मिधान में 44 सम्मिधान संसुधन अधिनिय संपत्ति के अधिकार की वरतमान इस्थिति के संदर में निमल लिखित में से कौन से भी कल्प सही है तो इसमें 54 का सही answer है डी एक और तीन जो कथन है वो सही है अगला question है अगला question है मार्सल मैक लुहान बैस्विक गाउं सब्द का प्रयोग करते हैं किसके लिए तो इसमें जो सही answer हो जाएगा बैस्विक अरड के लिए जो है इस सब्द का प्रयोग करते हैं मैस्विक गाउं का अगला question है 56 नंबर क्यारा कि उत्तर दच्छन सनवाद का क्या आर्थ है तो सही answer इसमें भी हो जाएगा उत्तर अमेर देशों का प्रतीक है जबकि दच्छन में विकास सेल डेश आते हैं अगला question है 57 नंबर किसी पंचायत के समयावधी पूर्ण होने से पूर्व भंग किये जाने की इस्थिती में गठित पंचायत कारी करेगी कब तक कारी करेगी तो सही answer हो जाएगा 57 का सही answer है अगला question है 58 नंबर क्या रहा है कि 91 वे समिधान संसोधन अधिनियम 2004 का विशय क्या है तो इसका सही answer हो जागा भी मंत्री परिशत की आकार का परिश्यमन 59 नंबर क्या रहा है कि कथन और कारड जो है दिया गया है तो 59 में जो सही answer है वो है आपका एक दोनों कथन सत्य है और एक ही सही व्याख्या करता है question number 60 है इसको सुमेलित करना है तो इसमें जो सही answer है आपका जो 60 नंबर question है सुमेलित करना है इसमें सही answer है आपका दी 3-4-2-1 जैसे अमेरिका का समिधान जो है उपराश्पती को जो है उपरी सदन के पदेन अध्यच के रूप में देखता है और कनाडा का समिधान संग सरकार को और सिष्ट सक्तियां देता है आश्टेलिया का समिधान समवर्ती सूची की बात करता है और जापान का जो समिध एक वाद के विकास के लिए निंदा की है तो सही एंसर इसमें हो जागा भी कारल पापर ने जो है निंदा की है तो इसमें सही एंसर हो जाएगा, D. माक्सवादी विचारधारा के अनुसार, 64 नमबर क्योष्टन है, अलपसंखेकों के प्रतिनी धित वहेतू, तीन महतोपुन बेवस थाएं, कौन सी हैं, सही एंसर है, A. सीमित मतियोजना, संचय मतियोजना, और सीटो का आरच्छन, अगला क्योष्टन है, 65 नमबर जो क्योष्टन है, ये कह रहा है कि, वियोहार बाद निमने मैं से किस विचारधारा से प्रभावित है, तो 65 का जो सही एंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा, A. आरकिक, प्रत्यच्छवाद,uld, 66 नमबर क्योष्टन कह रहा है कि, निमने लिखि कथम अंतरिम राष्टिय सरकार की घोश्रा कब की गई तो 67 का जो सही एंसर है वो है सी 24 अगर्स्त उन्नी सो च्छे आलेस कूँ कि 68 नंबर जो क्योश्चन है वो स्टेट्मेंट है कि मेरा माना है कि मानव जाती की उर्जा का कुल योग हमें नीचे लाने के लिए नहीं है बलकि हमें उपर उठाने के लिए है और यह निश्चिंतिता का परिडाम है अगर बेहोश प्रकृति के कानून का काम करना यह इंग लगर क्योश्चन के रहा है कि राज की उतपती के विशें में 69 नंबर क्योश्चन है राज के उतपती के विशें में निमनललिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक पूरातन तर नाहीं तो 69 का जो सही एंसर है वो है достаточно C शेवंट्चन क्यूनर क्योश्चन कि के बहूलवादी पच्छधर हैं किसके तो सही एंसर है C राजी की सक्थी कम करने के पच्छधर हैं बहुलवादी 71 नमबर जो कुष्च ने कह रहा है कौन सा सही सुमिलित नहीं है तो इसमें सही एंसर हो जागा सी आश्ट्रेलिया सरकार का एकात्मक स्वरूप 72 नंबर जो क्यूश्चन ने कह रहा है निम्ले लिखित में से कौन सा लोग प्रसाशन पर विधाई नियंतर का तरीका नहीं है तो 72 का सही एंसर है सी सरकार के विरुद अभियो लोग प्रसाशन पर विधाई नियंतर का तरीका नहीं है और 73 नंबर क्यूश्चन है निम्ले लिखित में से किसे आधुनिक प्रचालन प्रबंधन सिधाधनत का जनक माना जाता है तो इसमें सही एंसर हो जाएगर डी हैनरी फ्रेयोल को फिर हम 74 नंबर क्यूश्चन को देखते हैं इसमें जो कह रहा है सुमेलित करने के लिए कह रहा है और इसमें जो सही एंसर है 74 का जो है बी एंसर है यानि कि दो ग्यानों का सिधान तो सुकरात का कथने दो तलवारों का सिधान ये पोप ग्रेगरी का जो है उससे संबंधित और चार कानूनों का सिधान जो है ये संध थामस एक विनाज से समन्दित है क्यूश्ट नमबर 75 का रहा कि निमनलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है तो 75 का सही एंसर है सी एक कठोर सम्भीधान केवल उच राजनितिक चेतना के लोगों ही तू उपयूगत है क्यूश्ट नमबर 76 जो है कह रहा है कि आमंड योवं पावल द्वारा सनरेचनात्मक प्रकार्यात्मक वाद का अनुप्रियोग निमनलिखित में से किसका अनुप्रियोग था तो 76 का सही एंसर है ए इस्टन की राजनितिक ब्यवस्था का धांचा 77 नमबर ग्यूश्ट नमबर क्यूच चिन काया रहा है कि निमनलिखित में से कौन नौव वामपंथ वाद का प्रमुख जो है विचारक माना जाता है तू 77 का सही एंसर है वो हैajist का जो सही एंसर है वो है दी उपरोफित सभी 79 नमबर क्योशन है लाग के मत में जिस उदेश के निमित राजे रचा गया वह क्या था तो 79 का जो सही अंसर है वो है ए समुदाय की भलाई के लिए फिर जो 80 नमबर क्योशन है इसको सुमेलित करने के लिए कह रहा है और इसमें जो सही अंसर है वो आपका भी है 3-2-4-1 आप एक पर मिला लेंगे केशिवियर अर्थ संगहात्मक और पाल अपले भी अतिसर संगहात्मक 3-2-4-1 आईवर जेनिक्स मजबूत के इंद्रीकित प्रविर्ती सहीत संगह और ग्रेंविल आस्टीन जो है सहकारी संगवाद 81 नमबर क्यूशन कहा रहा है भारती समिधान की छटी अनुसूची में दी गई स्वायत जिला परिशद उत्तर पूर्वी भारत के किस राजय में लागू नहीं होती तो 81 नमबर क्यूशन का सही अंसर है आयोक यनुसा C, नागलेंड अगला जो क्यूशन ने कह रहा है भीधिक और राजनीतिक संप्रभुता की मद्ध भीद किस ने किया था तो 82 का सही अंसर है C, डाएसी ने किया था 83 नमबर क्यूशन है कि किस संधी ने योरोपिय संग की नागरिकता इस्थापित की थी तो इसमें सही अंसर है B, माश्टरिच की संधी 1992 अगला क्यूशन है 84 नमबर प्रेसासन राजनीति की एक साखा है या जो कथन है वो किसका है तो इसमें सही अंसर हो जगा A, डोनाल्ड किंग सले का ये कथन है 84 का जो सही अंसर है 85 नमबर क्यूशन के रहा है कि आधुनी की करण और च्छै के सिधान्त की और धारड़ा जो है निमनलिखित में से किस ने दी तो सही अंसर है C, हाटिंग गटन ने दी अगला क्यूशन के रहा है कि किस ने कहा कि ये संप्रभुता का अधिवास निश्चित मानों स्रिष्ट में होता है तो 86 का भी जो सही अंसर है वो है C, आश्टीन ने ये बात कहिए और 87 नमबर जो क्यूशन ने कह रहा है ये निमनलिखित में से किस पुस्तक को मार्क्स और एंजल्स ने मिलकर लिखा है तो सही अंसर है C, जर्मन आइडियोलोजी 88 नमबर क्यूशन कह रहा है कि निमनलिखित में से किस ने संचार एवम राजनितिक व्यवस्था के नियंतर का सिध्धान तिया तो 88 का जो सही अंसर है वो भी ऐसी काल लियोशने और यहां पे 99 लिखा है लेकिन ये क्यूशन नमबर 90 है कह रहा है कि आनुपातिक प्रतिनिधित और प्रडाली के सिधान्त का प्रतिपादक कौन है तो 90 का जो सही अंसर है वो है D, थामस, हेयर अगला क्यूशन कह रहा है कि किसी भी राज्य की पहचान उन अधिकारों से होती है जिसकी वह रच्छा करता है ये कथन किसका है तो इसमें सही अंसर हो जागाटी लास्की का ये कथन है अगला क्यूशन कह रहा है कि निर्वाचन आयोग किसके अधिन कार्य करता है तो 92 का सही अंसर है टी, इन में से कोई भी नहीं, क्योंकि वे वह एक निर्वाचनायोग जो है, स्वायत निका है, किसी की अधीन कार्या नहीं करता है 93 नमबर क्योशन है, कि निम्नलिकीत में से कौई, दे स्पिरिट अफ लाज के लेख़य के लेख़य कहा है तो इस में सही अंसर हो जगा भी माण्टेस कु जो है, इसमृट अफ लाज के लेख़य कहा है अगला question कहा रहा है नागरिक समाज उपयोगत नाम है किसका तो 94 का सही answer है भी लोगतांतिक और कियात्मक समाज का 95 question कहा रहा है कि मुल्यों का अधिकारिक बटवारा किसी समाज की एक नियुनतम पुर्व सर्थ है ये कथन किसका है तो सही answer हो जागा D डेविट इस्टन का कथने तो 95 का जो है D answer सही है 96 नंबर question कहा रहा है वह स्थान जहानाव सेना ने 1946 में भारत में ब्रिटिस आसन के बिलू खुला भी द्रूह किया था तो सही answer हो जागा ये बंबई या मुंबई 97 नंबर question कहा रहा है कि भारत में लेखांकन को लेखा परिछण से कब अलग किया गया था तो 97 का सही answer हैसी 1976 में 1976 में 98 नंबर जो question है कहा रहा है कि भारत में वर्तमान लोग सेवा निमने लिखित में से किस प्रकार की नौकर साही का नया संस्क्राण है तो सही answer हो जागा भी योगिता मुलक नौकर साही 99 नंबर question है कि लोग सभा का प्रता मद्यच कौन था सही answer हो जागा जीवी मावलंकर ये सही answer है 100 नंबर question कह रहा है कि चेश्टर बर्नार्ड के सिधान के नुसार निमने में से कौन सा किसी संगठन के नेतित तो करता द्वारा आधिकारिक संचार है तो आवश्यक सर्त नही है तो सही answer हो जागा डी निरंतर पर्यवेचन 100 का जो सही answer है वो है डी निरंतर पर्यवेचन अगला question कह रहा है निमने लिखित में से कौन सा 222 लोकतंत्र की तीसरी लहर की संकल्पना से संबंधित है तो सही answer हो जागा भी सैमूल पी हटिंगटन 102 नमबर question है गुट निर्पेच अंदोलन का बारहुआ सिखर समेलन कहां हुआ था तो इसका सही answer हो जागा भी डर्बन में और 1998 में question number 103 है समाजवाद सब्दावली का प्रथम प्रयोग हुआ किसके द्वारा तो 103 का सही answer है सेंट साइमन द्वारा समाजवाद सब्दावली का प्रथम प्रयोग हुआ एक सो चार नंबर जो क्योशन ने कह रहा है गांधी जीन उनलिखित में से किन पुस्तकों से प्रभावित थे तो इसका सही एंसर हो जगा डी एक और तीन अल्थात अंटू देस लास्ट और किंग्डम अफ गॉड विदिन यू इसमें डी सही एंसर है नंबर 105 कहा है कि भारत में संग के मंत्री के लिए पद की सपत किसमें उपबंधित है तो सही एंसर हो जगा सी भारती समिधान की तीसरी अनुसूची में क्रिश्टन नम्बर 106 जो है कह रहा है उप्राश्पति के चुनाओं के संदर में निमन लिखित कत्रों में से कौन सा सही नहीं है दो सही एंसर हो जगा सी निर्वाचक मंडल का गठन संसत के दूनुर सतनों के निर्वाची सदस्यों दोरा होता है क्रिश्टन नम्बर 107 कह र अगला क्यूश्टन है निमन लिखित में से किसने अपने न्याय के समाजिक समझा होता के वी वेचन में मूल इस्थिती सब्दावली का प्रयोग किया है तो सही एंसर हो जगा डी राल्स ने प्रयोग किया है फिर कह रहा है 109 नम्बर क्यूश्टन तत्व बोधिनी सभा के संस्थापक कौन है तो इसमें जो सही एंसर है वो है बी देवेंद्र नाथ टैगूर 109 का बी एंसर है क्यूश्टन नम्बर 110 देखते हैं मुख्य कारेपालक संगठन में कठिनाईयों का अंत करने वाला पर्यवेचक एवं आगामी कारेक्रामों का परवर्तक होता है या क्यूश्टन नम्बर 111 में जो है सही एंसर है इसमें सी एक और दो जो है दोनों सही है पहला कथन है जमुयम कस्मी राजिका विस्यस दर्जा जो है समाप्त और संभीधान अधिक्रमित अनुछे 370 भारत की संभीधान से मूल पाठ के रूप में समाप्त तो 111 में जो सही है वह आपका सि एक और दो जो कथन है वो सही है कि के टो पर ज क्यूश्यन नमबर 112 कहरा है कि आसियान और चीन के मद्ध एक समगर आर्थिक सहयोग समझाते पर कभास्ता अचर किया गया था तो 112 का सही एंसर है भी वर्ष दोजार दो में आसियान और चीन के मद्दे जो है आर्थिक सयोग समझाते पर हस्ता चर हुए था 113 क्यूशन कर रहा कि मार्क्स का दुन्दात्मक भौतिक वाद तो 113 का सही एंसर हो जाएगा भी हीगल के दुन्दात्मक अधर्शवाद का बिलोम था क्यूशन नम्बर 114 कह रहा है कि प्रत्यच प्रजातंत्र के अनेक उपकरण है इनमें से दो सरवादिक लोग के प्रिय उपकरण कौन से है तो इसमें सही एंसर हो जाएगा भी जन्मत संग्रा और आरंभग क्यूशन नम्बर 115 कह रहा है A System Analysis of Political Life के लेखक कौन है तो 115 का सही एंसर है भी डेविड इस्टन 116 नम्बर क्यूशन कह रहा है कि एक अभी कथन है और एक कारण है इसको पढ़ना है और सही एंसर देना है तो इसमें सही एंसर है आपका ये और आर दोनों सत्य है और आर एकी सही व्याख्या करता है कथन है भारती सम्मेधान के 312 नुचिर के अनुसार राजे सभा नवी नखिल भारती सिवाय सिजित कर सकता है और राजे सभा राजशोरित को परिभासित करने का उचिती स्थान है तो इसमें आयोग ने एक को सही एंसर माना है क्वेश्चन नमबर 117 कह रहा है कि भारतिय वायुसेना ने किस देश में आपरेशन कैक्टरस को कार्यान मित किया तो सही एंसर है डी मालदीव में और क्वेश्चन नमबर 118 कोटी लेके राजे को किस रेणी में रखा जा सकता है तो सही एंसर हो जागा ए लोक कल्याणकारी राजे के वर्ग में रखा जा सकता है क्वेश्चन नमबर 119 कह रहा है कि निमनलिखित में से कौन सा अंतराश्टी विधी के सनहिता करण से संबंधित है तो क्वेश्चन नमबर 119 का जो सही एंसर है वो है सी एक और दो दोनों यानि सनुक राश्च चार्टर की धारा 13 और अंतराश्टी विधी आयोग क्वेश्चन नमबर 120 और पॉलिटिकल साइंस में आज इसमें यह अंतिम क्वेश्चन है सुख की मात्रा बराबर होने पर पुस्पिन और काभियापार्ट में कोई भेद नहीं है जर्मी बेंथम के इस कथन का क्या आसर है तो इसमें सही एंसर हो जाएगा इसमें सही जो एंसर है वो हो जाएगा आपका यह सुख का मापन केवल मात्रा में होना चाहिए नकी गोंड के रूप में तो इस प्रकार हमने जो है आयो की ऑफिशल एंसर की देख ले और आपके कित्ते क्योश्चन सही हो रहे हैं वो आप कमेंट बाक्स में जरूर बताए हैं ताकि एक आइडिया लग सके कि कॉट ओफ कितनी जाएगी और इंटर्व्यू के लिए कितने जो है कौन-कौन लभग इलिजबल हैं इंटर्व्यू के प्रिप्रिशन के लिए तो आज के लिए फ्रेंट्स इतना ही धन्यवाद